देखिए हमारे पुराणों में जो इनका प्रयोग किया गया है जो SI की रिपोर्ट के अनुसार वह अभुमुक्तेश्वर ही है क्योंकि शिव महा पुराण में और लिंग पुराण में अभुमुक्तेश्वर का उल्लेक मिलता है को जिसपर की सबसे पहले की घ्यानी शतात्दीप में अकफिय कि उसके बाद रजीय सुल्तान और फिर उसके बाद सिकंदर लोदी ने और सिकंदर लोदी के पश्चाथ इस पुर्णा नर्मार किया अक्वर कि काल में... प्रमान सिंग्ग के द्वारा और उसके ठीक सो वर्ष उपरांत यानि कि 1669 में यह मंदिर और अंजेब के एक फर्मान के द्वारा तोड़ दिया गया और उसके स्थान पर एक मस्जित का निर्मान कराया गया एक ग्रंथ जो स्वयम साकी मुस्तरित खांका है मासिरे ए आलमगिरी में इस्पष्ट हो जाता है जिसमें एक तरह से और अंजेब ने स्वयम ही मंदिर के तोड़ने की बाद स्विकार की है जिससे की इस्पष्ट हो जाता है आठ अप्रेल 1669 को उसने एक आदेश दिया था जिसमें की हिंदू मंदिर को गिराने के लिए उसने एक फर्मान जारी किया गया था और कहा था कि सुवेदार अपनी इक्षा से मंदिरों पाट सालाओं इत्यादी को नश्ट कर दे और मूर्ति पूजकों के सास्त्रों को विनश्ट कर दे ऐसी बात उसने कही थी क्योंकि उसके बाद इस मंदिर में 2 सितंबर 1669 को बाश्शा को खवर मिली कि उससे बनारस के मंदिर काशी विश्वनात मंदिर जो अम्मूलत अभुमुक्तेश्वर मंदिर था उसे गिरा दिया गया है और गिराहा ही नहीं गया उसके उपर तुरंत मस्जित का निर्मान कर दिया और बनारस का नाम बदल करके और अंगाबाद रखा रख दिया गया है कि अब और दमान परिपेख्ष में मोटे तौर से आप अभुमुक्तेश्वर या विश्वनात मंदिर जिसको की यह वाला नहीं था जो वर्तमान में वह नहीं यह तो काफी नया है पुराने वाले मंदिर की हम चर्चा करते हैं तो काशी पर और अंजेव की नजर इसलिए आई थी क्योंकि 1606 में छत्रपती शिवाजी ने को दिल्ली जब सत्रपती शिवाजी को दिल्ली बुलाया गया उनका आपमान किया गया कैद किया गया वे वापस आय तो काशी में आकर के छिपे थे इसलिए और अंजेव ने काशी की और विशेज ध्यान दिया क्योंकि वह हिंदू धर्म के अग्रजक अग्रच थे पादेश पारित किया गया था प्रत्वाशिश्वर को भी अपना निशाना बना चुब आधा